कुछ लोग, कुछ लोग एक्सिडेंटल हिंदू है और महाबारत का ज्यान भी एक्सिडेंटल है हजारों साल पहले हर्याना में कुरुक्षेत्र में एक युवा को अभिमन्यों को छे लोगों ने चक्र व्यू में मारा था इस उपनियास के मताबिक जिस पार्टी के सरवे सरवा आप हैं उस उपनियास के उस उपनियास के वही कौर वपार्टी है मैंने चक्रव्यू के बारे में थोड़ी रिसरच की और पता लगा कि चक्रव्यू का एक दूसरा नाम होता है पड्मव्यू मतलब लोटस फर्मिशन दीसरी बार जब नरेंद्र मोधी प्रधानमंत्री बनकर संसत पहुँचे और सदन की कारेवाही शुरू हुई तो नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी नए तेवर कलेवर में दिखे नेता प्रतिपक्ष और संसत की मर्यादा परंपरा को परे रखकर वो सीधे सीधे प्रधानमंत्री पर जिस तरह सियासी हमला करते रहे उसका काट बीजेपी ढूंड नहीं पा रही थी ऐसे में राहुल गांधी को जवाब देने के लिए बीजेपी ने पूरु केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर को तैयार किया और बजट सत्र पर राहुल गांधी के लेवल पर जाकर जिस तरह अनुराग ठाकुर ने उनकी शैली में जवाब दिया उसने कॉंग्रेस सहीद पूरे विपक्ष को हिला कर रख दिया नमस्कार मैं हूँ पुनीत तिरपाथी और आप देख रहे हैं हमारी विशेश पेशकस खबरों की तहतर बजट सत्र पर चर्चा के दोरान राहुल गांधी ने जिस तेवर में हमले किये उसके कार्ट के लिए बीजेपी ने अनुराग ठाकुर को एक मिसाइल के साथ उतारा ये मिसाइल कॉंग्रेस का था एक उपन्यास की शकल में था और इसे लिखने वाले कॉंग्रेस के ही दिग्गत शशी थरूर है ये मिसाइल चली और खूब चली इस उपन्यास का नाम है The Great Indian Novel The Great Indian यानि महाभारत इस महाभारत में भी वेद व्यास के महाभारत की तरह 18 अध्याएं हैं वेद व्यास के महाभारत के सारे करेक्टर इस महाभारत में भी हैं अंतर केवल दो हैं प्राचीन महाभारत के लेखक वेद व्यास थे और वक्त दौपर युक का था यानि आज से करीब बावन सो साल पहले लेकिन मौडरन महाभारत के लेखक कॉंग्रेस के दिग्ज निता शशी थरूर है और इसका वक्त देश की आजादी और उसके बाद का यानि 1947 और उसके बाद का है और मैं बताऊंगा शशी थरूर जी ने शायद वो ही राहूल गांदी जी को बता दे या बताएंगे ने तो मैं बतायता हूँ कि आपने महाभारत और भारत के स्वतंतरता संगर्ष को मिलाकर जो उपनियास लिखा है उसके पात्र कौन-कौन है कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क बढ़ नहीं थी पूरे सदन में इसे जानने का कौतुहल था अनुराग ठाकुर ने बताया कि थरूर के उपन्यास में कॉंग्रेस को कौरोपार्टी और महात्मा गांधी को गंगा जी बताया गया गंगा जी का करेक्टर महाभारत के भेश्म पिताहमस से मिलता है उपन्यास में प्रथम प्रधान मंत्री जवाहर लाल नहरू को धृतराष्ट बताया गया और उनकी बेटी यानि इंद्रा गांधी को प्रिय दुर्योधनी जो धृतराष्ट के सो पुत्रों के समान थी आपको बता दे कि इंद्रा गांधी का एक नाम प्रियदर्शनी भी था धर्वूर ने दुरुपत की तुलना तबके वायस राय से की और उनकी पत्म लेडी माउंट बेटन का दी जेक रखिया उपन्यास में गांधारी की जग़ कमला नहरू और ध्रिस्टरास्ट के भाई पांडू की जग़ सुभाश शंद्र बोस विदूर की जग़ सरदार पटेल, कर्ड की जग़ मुहम्मद लिजिन्ना और द्रोनाचार की जग़ जै प्रकाश नारायन को रखा गया धरूर के उपन्यास में शकुनी की जग़ पश्चिम बगाल के पूर्य मुख्यमंत्री सिद्दाव शंकर रे को रखा गया है जबकि दुरपदी की तुन्ना लोक तंत्र से की गई है जिसका कौरवों ने चीर हरण किया दा इंडिया ऑफ विच धृतराष्ट्र अजूम्ड लीडर्शिप ओन फिफ्टेंथ ऑगस्ट नाइटिन फॉर्टी सेवन है जस्ट बीन थूरू अ कथार्टिक प्रोसेस अव रिजनरेशन अनधर स्ट्रेज इंडिस एंडलेस साइकल अब 15 अगस्ट 1947 को परधानमंत्री के रूप में मोदी जी तो नहीं थे और यह कह रहे हैं कि जिन्हों ने 15 अगस्ट 1947 को उस समय वो सताली थी वो धित्राष्ट थे तो धित्राष्ट किसको कहा गया अब आपने मुझे बांध रख्या कल स्पीकर ने कहा है स्पीकर मोदी ने कहा कि उस समय के लोगों का नाम नहीं नहीं तो प्रधम परधानमंत्री जी को धित्राष्ट मैंने नहीं कहा इनके अपने ही सांसद ने अपने ग्रेट इंडियन नॉवल में कहा है चुकी बात धरूर के उपन्यास की चली है तो केरेक्टर के साथ इसकी थोड़ी कहानी भी सुनते जाईए उपन्यास में लिखा गया कि जब भारत का बटवारा हुआ चारों तरफ हिंसा हो रही थी लेकिन द्रितराष्ट यानि जवाहर लाल नहरू दुरुपत यानि तबके वायसराय की बीवी यानि लेडी माउंट बेटन से चक्कर चला रहे थी गांधारी यानि कमला नहरू भीमार थी और मौद की तरफ बढ़ रही थी लेकिन द्रितराष्ट लेडी माउंट बेटन के साथ चक्कर चला रहे थी द्रितराष्ट के भाई पांडु यानि सुभाष चंद्रबोस की असमें मृत्ति हो गई और द्रितराष्ट राजा बन गया है विदुर यानि सरदार पटेल के लिए विदुर शब्द का इस्तिमाल किया गया है द्रितराष्ट चीन से युद्ध लड़ते हैं कैसे वो हार जाते हैं और कैसे उनकी मृत्ति हो जाती है शशी थरूर के उपन्याज के पेज नंबर 293 में पंडित नहरु की तुलना औसरवादी समाजवादी से की गई है In Delhi, blind Dhritarashtra ruled with Priyadur Yodhani by his side and he pledged the nation not so much to the gas and hot water of his Fabian preceptors but to smoke and steam of the modern industrial revolution, their ancestors had denied this country अनुराद ठाकूर ने शशी थरूर के उपन्याज के साथवे चेप्टर का जिक्र किया जिसमें इमर्जेंसी की चर्चा है इसमें प्रिये दुर्योधनी यानि इंद्रा गांधी और शकुनी यानि बंगाल के स्वक्त के मुख्यमंत्री सिधार्थ शंकर रे के बारे में क्या है ये भी सुनी प्रिये दुर्योधनी और उनके प्रिये पात्र शकुनी शंकर डे देश में अपात काल लगाने की योजना बना रहे थे सर मैं पढ़ता हूँ कि शकुनी ने क्या काई कोट वट यू कोड़ दू ना इस तो डिकलेर एन इंटरनल सीज मैं अखरन त्रण सब्राइब कुट वूर कर रहे हैं उस book को आप समेट कर दी dziए मैं कर दूँगा सब कॉपी आपको भी पिजवा दूँगा सब गाक्तप सम की मैं कर दूँगा अरे Сबूर हे कुट डूल को एक आतिश। इमर्जेंसी कॉंग्रेस की दुखती रग रही है इसलिए कॉंग्रेस पर हमले के लिए बीजेपी को इमर्जेंसी और उसके इससे मिलते जुलते इतिहास की याद आती ही है जिसका मौका थरूर के उपन्यास के पेस नंबर 306 ने भी दिया censorship of the press not to mention censorship of the press which is nowhere explicitly ruled out in the constitution suspension of certain fundamental rights free speech assembly and that sort of things and measures to put up the judiciary in their place said shakuni can you sit there sir can you sit there sir ये किसी और ने नहीं और मैं कहना चाता हूँ sir मानिय अन्राग जी एक किताब गौरो जी को भी फिजवा दिजे मैं कौपी गौलों की को भी फिजवा दूँगा sir sir इसमें जिनकी मैं बात कर रहा हूँ वो हमारे उस समय की sir उस समय की परधान मंत्री थी जिनोंने emergency लगाई थी एक नेता की स्वर्गिय दादी जी भी है और मैं उनके नाम के आगे उनके नाम के आगे प्रियर दर्शनी भी लिखा जाता था और उन्होंने emergency लगाई थी लेकिन मान्य सभापती जी मैं कहना चाहता हूँ दुशाशन और दुर्योदन दोनों बहुती दुष्ट और बदमाश हो सकते थे लेकिन उन्होंने भी कभी emergency नहीं लगाई थी दुशाशन और दुर्योदन दुष्ट भी हो सकते हैं दुश्मन भी हो सकते हैं बदमाश भी हो सकते हैं लेकिन उन्होंने भी emergency नहीं लगाई थी सर पूरे उपनियास में चोहत्तर बार कॉरव और कॉरव पार्टी की चर्चा हुई हर एक में कॉंग्रेस का चिरित्र धलकता है राहुल जी राहुल जी सदन में हजारों साल पूर हुए महाभारत की कहानी सुना रहे थे और भाषर के बीच में अनुराक ठाकुर ने उसी तरह राहुल गांधी पर तंज कसा जिस अंदाज में बीते कुछ दिनों से राहुल सरकार और बीजेपी के दिगजों को घेरते रहे हैं संसत का सत्र चल रहा है बहस हो रही है चर्चा में सभी दल हिस्सा ले रहे हैं ये अच्छी बात है शसी थरूर के उपन्यास के बहाने बीजेपी ने अब विमर्श का नया चैप्टर खोला है अगर आप इस उपन्यास के और किस्सों को सुनना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें